नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study Glows पे। देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल आया है। इसमें कहा गया है कि PM Modi का जो कश्मीर में आर्मी की वर्दी पहनना है, जो यूनिफॉर्म ड्रेस है आर्मी की, वो पहनना एक पनिशेबल ऑफेंस है और इस वजह से UP Court ने यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में एक नोटिस भी भेजा है। आइए डिस्कस करते हैं इसके बारे में। आपको आईपीसी के बारे में जानने को मिलेगा और किस सेक्शन के थ्रू ये मामला है, ये दर्ज हुआ है, इसके बारे में जानेंगे। बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में। इसे प्रेजेंट करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। आप मुझसे सोशल मीडिया पे जुड़ सकते हैं फॉर the more updates. और साथ ही यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें और सब्सक्राइब कीजिए Study Glows को। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि UPSC पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट जो कोर्सेज हैं वो Study Glows के मोबाइल एप्लीकेशन पे अवेलेबल हैं। आप यहाँ पे जो रेफरल कोड है उसे यूज़ करके यहाँ पे अपनी प्रिपरेशन को बूस्टअप कर सकते हैं और यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग जो कोर्सेज हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। और आज ही आप अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए Study Glows का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे गिव अवे भी चलते हैं, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन आपकी प्रिपरेशन के लिए। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूँगा आगे बढ़ने से पहले। देखिए, यहाँ पे इंडियन पिनल कोड का जिक्र होगा तो आपको ये बताना है कि इंडियन पिनल कोड मतलब आईपीसी जो है कब से शुरू हुआ। आपको ये बताना है कि आईपीसी शुरू कब से हुआ। ध्यान रखिएगा, शुरू कब से हुआ। ये इंट्रोड्यूस किसी और ईयर में हुआ था और ये शुरू किसी और ईयर में हुआ था। हम डिस्कस करेंगे ये सब कुछ और इसका सही जवाब मिलेगा आपको वीडियो के बीच में। और यहाँ पर आपको सही उत्तर देना है कमेंट बॉक्स में। कोशिश कीजिएगा बिना गूगल आप इसका उत्तर दे सके। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, आर्टिकल जो हमारे सामने आए हैं वो इस तरह से आए हैं। PM Modi in Indian Army Uniform is Punishable Offence, UP Court told notice send to PMO. तो यहाँ पे पीएमओ को नोटिस भी जो है वो सेंड कर दिया गया है। देखिए, प्रयागराज जिला अदालत में एक याचिका दायर की गई है जिसमें ये कहा गया था कि भारतीय सेना की वर्दी जो PM Modi पिछले साल अपने कश्मीर दौरे पर जिन्होंने इन्होंने जब पहनी थी, मतलब दिवाली के आसपास में PM Modi जब भी जाते हैं तो आपको इस ड्रेस में देखने को मिलते हैं। तो जब इन्होंने ये ड्रेस जो पहनी है ये आईपीसी सेक्शन 140 के तहत कहीं ना कहीं एक पनिशेबल ऑफेंस है, दंडनीय अपराध है। और यहाँ पर आप ये भी जान सकते हैं कि जिला न्यायाधीश जिनका नाम था नलिन कुमार श्रीवास्तव, इन्होंने अधिवक्ता, और अधिवक्ता का नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अधिवक्ता जो है राकेश नाथ पांडे, ध्यान रखिएगा राकेश नाथ पांडे की दलीलें सुनी है और इस वजह से जो आपराधिक प्रक्रिया संहिता है उसकी धारा 156 सेक्शन 3 के तहत यहाँ पे ये जो मामला है ये दायर किया गया था। और ये जो सेक्शन है ये आप मान सकते हैं मजिस्ट्रेट को संज्ञेय अपराध की जांच के आदेश देने का एक अधिकार देता है। इस वजह से यहाँ पे मजिस्ट्रेट ने इस मामले की सुनवाई करी है। और ये जो आवेदन है ये आवेदन पहली बार राकेश नाथ पांडे के द्वारा पिछले साल दिसंबर में दर्ज किया गया था, जब उस समय के जो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट है हरेंद्र नाथ, उन्होंने ये कहते हुए इस मामले को खारिज किया था कि ये घटना अदालत के अधिकार क्षेत्र में नहीं है और अधिकार क्षेत्र में ये घटना हुई भी नहीं है, तो इस मामले की सुनवाई एक मजिस्ट्रेट के द्वारा ही की जा सकती है। तो उसके बाद में राकेश नाथ पांडे जी जो हैं वो नलिन कुमार श्रीवास्तव जो कहीं ना कहीं एक न्यायाधीश हैं उनके पास गए हैं और अब इन्होंने इसके ऊपर पीएमओ को नोटिस भेजा है। ये आपको जरूर ध्यान रखना है। तो यहाँ पे करी है, उनका नाम है राकेश नाथ पांडे।
देखिए, यहाँ पे आप ये भी मान सकते हैं कि राकेश नाथ पांडे ने इस आदेश को जिला जज के सामने चुनौती दी थी, जिन्होंने अब पीएमओ में नोटिस जो है वो जारी किया है और इस मामले की सुनवाई जो है अब 2 मार्च को होने वाली है। पिछले साल दिवाली मनाने के लिए PM Modi जम्मू कश्मीर के नौशेरा सेक्टर में गए थे और वहाँ पे इन्होंने जवानों के साथ जो है दिवाली मनाई थी। और आप ये मान सकते हैं कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी बहुत से त्यौहार जवानों के साथ मनाते हैं जम्मू कश्मीर वाले सेक्टर के अंदर। तो पिछले साल दिवाली के बाद में ये जो मामला है हमारे सामने आया है और उसकी सुनवाई जो है वो अब होने वाली है। यहाँ पे ये आप मान सकते हैं कि PM Modi ने जवानों को काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट भी किया है और इंडिजीनियस जो डेवलपमेंट हो रहे हैं, जो कैपेबिलिटीज़ हैं, उनको डेवलप करने की बात भी कही है और ये कहा है कि हम डिफेंस सेक्टर में कहीं ना कहीं आत्मनिर्भर बनने की कोशिश करेंगे। तो ये सब चीज़ें इन्होंने वहाँ पर कही थी और काफ़ी इंटरेस्टिंग इनका भाषण था अपने आप में। इन सब टिप्पणियों के बाद में प्रयागराज की अदालत में एक याचिका दायर करने के बाद ये जो चीज़ें हमारे सामने आई हैं जिसमें ये कहा गया है, अब आप ये मान सकते हैं कि सेक्शन 140 में ऐसा क्या है आईपीसी की। देखिए, इंडियन पिनल कोड की सेक्शन 140 में ये कहा जाता है कि एक सैनिक, नाविक या एयरमैन के द्वारा जो वर्दी यूज़ की जाती है उसे पहनना एक दंडनीय अपराध है, एक Punishable Offence है, ऐसा आईपीसी की सेक्शन 140 में लिखा हुआ है और ये वास्तव में लिखा हुआ भी है। आईपीसी क्या होता है ये जानना भी ज़रूरी है। आईपीसी का मतलब है भारतीय दंड संहिता, इसको इंडियन पिनल कोड के नाम से जाना जाता है। देश के अंदर किसी भी नागरिक द्वारा किए गए कुछ अपराधों की परिभाषा और सजा का प्रावधान जो है वो डिनोट करती है आईपीसी। और यहाँ पे जो मामला दर्ज हुआ है वो आईपीसी की सेक्शन 140 जो है उसके तहत मामला दर्ज हुआ है। अब देखते हैं आगे इसमें किस तरह के डेवलपमेंट हमें देखने को मिलते हैं। और देखिए, भारत के प्रथम जो लॉ कमीशन बनाया गया था विधि आयोग, उसकी सिफारिश पर 1833 जो अठारह सौ तैंतीस का चार्टर अधिनियम था उसके तहत 1860 में 1860 में आईपीसी को इंट्रोड्यूस किया गया था। लेकिन हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है कि आईपीसी स्टार्ट कब हुआ। तो इंट्रोड्यूस तो आईपीसी को 1860 में किया गया था, लेकिन आईपीसी ने अपने ऑपरेशंस, अपने एप्लीकेशंस कब से शुरू किए, तो ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। आईपीसी जो है वो शुरू हुई थी 1 जनवरी 1862 में, तो यहाँ पे 1862 जो है वो सही उत्तर होगा। इंट्रोडक्शन का क्वेश्चन होता तो 1860 सही उत्तर होता, और यहाँ पे हम स्टार्ट की बात कर रहे हैं तो 1862 में आईपीसी के एप्लीकेशन शुरू हुए थे, ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। फर्स्ट लॉ कमीशन के रिकमेंडेशन पे इसको शुरू किया गया था। और आप ये भी ध्यान रख सकते हैं कि प्रेजेंट टाइम पे जो पीनल कोड बनाया गया है वो 1860 के रूप में ही जाना जाता है। और ये जो मसौदा है ये लॉर्ड मैकाले के द्वारा तैयार किया गया था। ये है लॉर्ड मैकाले जो प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष थे, ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। प्रेजेंट टाइम पे इसमें बहुत से डेवलपमेंट हमें देखने को मिलते हैं, मतलब समय समय पर इसमें काफ़ी ज़्यादा चेंज भी किए गए हैं। और आईपीसी में टोटल यदि हम बात करें तो 511 सेक्शंस हैं और 23 चैप्टर जो हैं इसमें डिवाइड हैं। और यहाँ पे चेंजेस इस तरह से हुए हैं जैसे 5 अगस्त 2000 को जम्मू कश्मीर से 370 हटाया गया तो पूरे जम्मू कश्मीर में भी आईपीसी जो है वो इंट्रोड्यूस हो गई, आईपीसी जो है वो लग गई थी। उससे पहले की यदि हम बात करें तो पहले आईपीसी सीआरपीसी जो है वो जम्मू कश्मीर में नहीं लगती थी तब, लेकिन अब जो है आईपीसी जो है इंट्रोड्यूस हो चुकी है जम्मू कश्मीर में उस पूरे रीजन के अंदर। तो इस तरह से इसमें अलग-अलग चेंजेस जो है वो आते रहते हैं। तो अब यहाँ पे जो मामला दर्ज हुआ है वो आईपीसी के तहत दर्ज हुआ है। एक सीआरपीसी के बारे में भी कहा जाता है, तो उसके बारे में भी हम जान लेते हैं। देखिए, सीआरपीसी को अंग्रेजी भाषा में कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के नाम से जाना जाता है, ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। और इसे कब पारित किया गया था ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस कानून को 1973 में पारित किया गया था और 1 अप्रैल 1974 से ये लागू हुआ था। अब आप पूछेंगे कि आईपीसी और सीआरपीसी में दरअसल अंतर क्या है, काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है ये भी। देखिए, आप ये मान सकते हैं कि जो फंडामेंटल मेथड होते हैं प्रोसेस के, वो दो तरह से डिवाइड होते हैं, एक तो सिविल लॉ के लिए, एक क्रिमिनल लॉ के लिए। तो सिविल लॉ के लिए आप ये मान सकते हैं कि आईपीसी काम करता है और क्रिमिनल लॉ के लिए सीआरपीसी काम करता है। तो इनमें बेसिक जो मेन डिफरेंस है वो ये है। तो सिविल लॉ के लिए आईपीसी और क्रिमिनल लॉ के लिए सीआरपीसी काम करता है। अब ये मामला दर्ज हो चुका है और 2 मार्च को इसकी सुनवाई है, तो देखना होगा हमें कि इस पर क्या डेवलपमेंट हमें देखने को मिलता है। लेकिन एक क्वेश्चन मैं आपको ज़रूर पूछना चाहूँगा, वास्तविकता में पीएम का आर्मी के ड्रेस का पहनना एक Punishable Offence है? आप अपनी जो राय है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। ये था इस वीडियो में, इसी तरह के इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।